Season five episode three start होता है और हमें दिखता है कि सॉल को अब नाचो ने उठवा लिया है। नाचो उसे लालो के पास लेकर आता है। लालो उसकी तारीफ करता है। टुको जब उन दो लड़कों को मार देने वाला था, तब सॉल ने ही उसे सिर्फ उनकी टांग तोड़ने के लिए कन्विंस किया था, तो इससे सॉल अच्छा लॉयर है ये पता होता है। फिर सॉल पूछता है कि मुझे यहाँ क्यों बुलवाया गया है। लारो फिर उसे बोलता है कि मेरा एक आदमी क्रेजी एट है, तुम्हें उससे बात करनी है, उसे पुलिस को इन्फॉर्मेशन देनी है जिससे वो बाहर चला जाए, पर ये इन्फॉर्मेशन जो होगी वो हम तुम्हें देंगे। सॉल का ये सब काम नहीं करना होता क्योंकि कार्टेल के साथ वो कनेक्शंस नहीं बनाना चाहता। सॉल उन्हें फिर सजेस्ट करता है कि ड्रॉप फोन्स होते हैं। सॉल बोलता है कि एक जो ड्रॉप फोन्स होते हैं वो तुम जेल में उसके पास भेज सकते हो और उसे बोल सकते हो, पर लालो उसे बोलता है कि अगर तुम पर्सनली गए तो ज़्यादा अच्छा इफेक्ट आएगा। सॉल भी थोड़ा सा अटकते अटकते बोलता है कि मेरे प्राइजेस अब बढ़ चुके हैं। तो उसे seven thousand nine hundred and twenty five dollars बोलता है। अटकते अटकते बोल रहा होता है तो कुछ भी नंबर वो बता देता है। फिर लालो पैसे निकालता है और एट थाउजेंड डॉलर्स उसे दे देता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया गया है कि माइक एक बार में बैठा हुआ होता है। वो अब बहुत ही ग्रीव में होता है क्योंकि उसे कॉन्ट्रैक्टर को मारना पड़ा है। जब भी उसे उसकी मर्जी के खिलाफ कुछ भी करना पड़ता है तो बहुत ही ज़्यादा दुख में हो जाता है। वह उसे फिर से सिडनी ऑस्ट्रेलिया का फ़ोटो दिखता है तो बारटेंडर को बोलता है कि प्लीज़ उसे निकाल लो। वो जब बाहर से निकलता है और स्ट्रीट में आ जाता है तो कुछ लड़के उसे लूटने वाले होते हैं। जब वो उसके पास आते हैं तो माइक एक के हाथ ही तोड़ देता है। सब उससे डर जाते हैं और भाग जाते हैं। किम और सॉल रात में अपने बालकनी में बैठकर बियर पी रहे होते हैं। सॉल किम को बोलता है कि ये फाइनेंशियली आज मेरा बहुत ही स्ट्रांग था। किम सेलिब्रेट कर रही होती है क्योंकि कल वो मेसा वर्डे का कुछ भी काम नहीं करने वाली। वो सिर्फ कोर्ट में जाकर अपने जो उसके खुद के जो केस होते हैं, जो उसे लेना अच्छा लगता है, वो उसे लड़ने वाली होती है। नेक्स्ट दिन नाचो का जो घर होता है वह उसके फादर आ जाते हैं। नाचो की गर्लफ्रेंड्स भी वहाँ होती है, उन सबको जाने के लिए बोलता है। फिर नाचो के फादर और वो दोनों डिस्कस करते हैं। नाचो के फादर उसके घर की तारीफ करते हैं। वो नाचो को बोलते हैं कि मेरे शॉप के लिए ऑफर आया है। नाचो के फादर जिस आदमी को जानते हैं उसी आदमी ने उस शॉप को बाय करने की ऑफ़र की होती है। नाचो के फादर बोलते हैं कि जो ऑफ़र मुझे मिली है वो बहुत ही अच्छी मिली है। पिछली बार मुझे बहुत ही कम ऑफ़र मिली थी, इस बार बहुत ही ज़्यादा अच्छे से ऑफ़र मुझे मिली है। वो नाचो से बोलते हैं कि मेरा मन नहीं कर रहा कि मैं इसे सेल कर दूँ। नाचो बोलता है कि कब तक आप इसमें काम करते रहोगे, आपने जो भी काम किया है अब उसका बेनिफिट लेने का टाइम आ गया है। आप आप उस पैसों को कैश इन कर लीजिए और फिर आप मज़े कर सकते हैं। नाचो के फादर को मालूम होता है कि ये जो पैसे भेजे हैं ये नाचो ने ही ऑफ़र दिया है। नाचो के फादर नाचो को बोलते हैं कि मुझे हमेशा लगा था कि तुम ये शॉप चलाओगे, मैं तुम्हारे लिए ही इस शॉप को डेवलप किया था। नाचो के फादर फिर उसे बोलते हैं कि मुझे पता है कि तुमने इस शॉप को बाय करने के लिए उससे ऑफ़र दी है। वो चिढ़ जाते हैं और बोलते हैं कि मैं तुम्हारी तरह भागने वाला नहीं, तुम्हें भागना है तो तुम भाग सकते हो, पर मैं जहाँ हूँ मैं वहाँ रहने वाला हूँ, तुम मुझे ऐसे बाय नहीं कर सकते। फिर वो वहाँ से चले जाते हैं। नेक्स्ट दिन किम कोर्ट रूम में होती है और अपने केसेस लड़ रही होती है।
उसका पूरा डे के लिए शेड्यूल होता है, पर रिच उसे कॉल करता है, उसे बोलता है कि मेसा वर्डे के केस में ज़रा प्रॉब्लम आ गया है और तुम्हें उसे देख के आना पड़ेगा। किम बोलती है कि मैं बहुत ही बिजी हूँ, पर फिर भी वो उसे बहुत ही इंसिस्ट करता है। सीन में हमें दिखता है कि क्रेजी एट से मिलने सॉल आया हुआ है। सॉल उसे बोलता है कि तुम्हारे बॉस ने मुझे भेजा है। उसे फिर वो सब डिटेल्स देता है कि क्या उसे सब पुलिस को बताना है। सॉल फिर बाहर वेट करता है और इस सीरीज़ में हमें अब हैंक दिखता है, जो एजेंट क्रेजी एट की इंक्वायरी करने के लिए आते हैं, वो हैंक और उसके पार्टनर ही होते हैं। नाचो बोलता है कि मुझे सब कुछ पता है कि कहाँ ये पैसे ड्रॉप होते हैं और कौन से लोग लेने के लिए आते हैं, मैं तुम्हें बहुत सारे लोगों का पता दे सकता हूँ। और उसका पार्टनर बहुत ही इंटरेस्टेड होते हैं। फिर सॉल वहाँ जाता है। सॉल इसे प्रिटेंड करता है कि उसके क्लाइंट को कुछ भी नहीं बोलना। क्रेजी एट को वो एक कोने में लेकर जाता है और प्रिटेंड कर रहा होता है, तो हैंक ये पकड़ लेता है। हैंक बोलता है कि मुझे पता है कि तुम क्या कर रहे हो। फिर हैंक वहाँ से उठने लग जाता है। तब सॉल उन्हें बोलता है कि प्लीज़ रुको, हमें तुम्हें इन्फॉर्मेशन देनी है। सॉल फिर हैंक से डील करता है कि मेरा जो क्लाइंट है ये मुझे ज़िंदा देखना है, तो फ्यूचर में भी ये तुम्हें इन्फॉर्मेशन दे सकता है। तो वो उसे बोलता है कि तुम इसे अपना प्राइवेट खबरें रख लो और इसके जो भी चार्जेस है वो सब ड्रॉप कर दो। फिर हैंक और उसका पार्टनर ये सब मान जाते हैं। हैंक फिर सॉल को बोलता है कि जो भी इन्फॉर्मेशन तुमने मुझे दी है, अगर ये कन्वर्ट हुई और मुझे अरेस्ट मिले तभी मैं इसे छोड़ने वाला हूँ, नहीं तो मैं कुछ भी नहीं करने वाला। फिर सॉल उसे Gus की ड्रॉप साइट के बारे में पूछ बोलता है, जहाँ Gus सब पैसे रखता है उन सब जगह के बारे में उसे बता रहा होता है। फिर किम आती है जहाँ प्रॉब्लम होता है। ये मेसा वर्डे जहाँ कॉल सेंटर क्रिएट करने वाला होता है उस लैंड पर आती है। वहाँ एक घर होता है और उसका जो ओनर होता है एक ओल्ड मैन, वो मान नहीं रहा होता, वो अपनी लैंड सेल नहीं करना चाहता। फिर किम उसे समझाती है कि तुमने जो लैंड बाय की थी वो लीज पर ली थी, तुम्हारा कॉन्ट्रैक्ट हंड्रेड ईयर्स का था, पर तुम्हारे कॉन्ट्रैक्ट पर लिखा था अगर स्टेट को चाहिए तो वो टर्मिनेट कर सकता है, और मेसा वर्डी ने लीगली अब वो लैंड बाय कर ली होती है। पर वो ओल्ड मैन मान नहीं रहा होता। वो किम को बोलता है कि तुम्हें लगता है कि तुम कुछ भी कर सकती हो, तुम कुछ भी गलत चीज़ें करती हो और तुम्हें लगता है तुम कुछ चैरिटी कर दोगी तो तुमने अपने बाबू का प्रायश्चित कर लिया है। किम उस पर चिढ़ जाती है और बोलती है ये एक लॉ है, तुमने जब उस पेपर्स पर साइन किया था उसका कुछ मीनिंग होता है, हम तुम्हें यहाँ से फिकवा सकते हैं। किम फिर वहाँ से चली जाती है। सॉल फिर लालो से मिलने आता है। लालो को बताता है कि अब क्रेजी एट इन्फॉर्मर बन चुका है, तो किसी ने तुम्हें बताया कि क्रेजी एट रैट है, तो तुम्हें उसे मारना नहीं है, तुम्हें बात ध्यान रखनी है। उस ओल्ड मैन को किम ने उस पर चिल्लाया और उसे सब कुछ बोला, तो अब किम को बुरा लग रहा होता है। रात में फिर उस ओल्ड मैन के घर किम आती है। किम उसे बोलती है कि हम तुम्हें जो भी पैसे ऑफर करने वाले हैं उस ऑफर में तुम्हें बहुत अच्छे घर मिल सकते हैं। उसने बहुत सारे घर की लिस्ट लाई हुई होती है, उसे इमेजेस वगैरह वो दिखाती है। किम फिर उसे बोलती है कि मैं समझ नहीं सकती कि तुमने तुम्हारा जो घर है तुम्हें सेल करना पड़ रहा है, तुम्हें कैसा फील हो रहा है ये मैं समझ नहीं सकती। किम उसे बोलती है मेरी पूरी फैमिली जो है हमने कभी भी घर नहीं लिया है, और मैंने भी अभी तक कुछ भी बाय नहीं किया है। मैं जब भी किसी भी घर में रहती थी तो कभी भी मुझे उस घर से निकल जाना पड़ता था। मेरी मदर मुझे कभी भी मेरा सब सामान लेकर लेने के लिए बोल सकती थी। हम कभी भी रेंट पे नहीं करते थे, इसलिए हमें शिफ्ट होता रहना पड़ता था। फिर भी वो ओल्ड मैन मानता नहीं और बोलता है, तुम्हें जो चीज़ चाहिए उस चीज़ को पाने के लिए तुम कुछ भी बोलोगी। उसका बिलीव नहीं करता। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि Nacho Gus से मिलने आया हुआ होता है। Nacho Gus को बोलता है कि क्रेजी एट ने तुम्हारे ड्रॉप साइट के बारे में डीई को बता दिया है। Gus का आदमी फिर कॉल कर रहा होता है और उस ड्रॉप साइट को बैन कर रहा होता है, पर Gus उसे मना कर देता है। अगर डीई को कुछ भी नहीं मिला तो लालो को पता चल जाएगा को किसी आदमी ने मुझे इन्फॉर्म कर लिया है, इसे Nacho ट्रबल में आ सकता है, तो इसलिए Gus अब उस ड्रॉप को चालू रखने वाला होता है। इससे उसे बहुत ही तकलीफ भी होने वाली होती है, पर फिर भी वो इस ऑपरेशन को कंटिन्यू करता है। किम और सॉल दोनों घर आते हैं और बालकनी में खड़े होकर स्मोक कर रहे होते हैं, बियर पी रहे होते हैं। उन दोनों का डे बहुत ही घटिया गया हुआ होता है। ऊपर से वो फिर अपनी स्टीम ब्लो ऑफ करने के लिए बियर की बॉटल नीचे फेंक देते हैं। जब नेबर्स जाग जाते हैं तो वो फिर से घर में चले जाते हैं। यही एपिसोड खत्म हो जाता है।